इस प्रॉपर्टी की सबसे खास बात रहने वाली कि आपको यहाँ पर डेवलपमेंट पूरी तरह से देखने को मिल जाता है, जहाँ पर अभी कोई भी काम नहीं रहने वाला। पिछली बार भी आपने देखा था काफ़ी अच्छा डेवलपमेंट
दूरी आपकी यहाँ से सिर्फ और सिर्फ सत्रह सौ मीटर की रहने वाली।
सत्रह सौ मीटर की रहने वाली है।
जी।
कहने मतलब काफ़ी कम डिस्टेंस पे जो भी लोग अभी तक का खासकर कमेंट भी आते थे लगातार और कॉल भी आती थी, भैया लखनऊ में एयरपोर्ट के पास में प्रॉपर्टी दिखाइए, तो आपके लिए हम एयरपोर्ट के पास में ही प्रॉपर्टी लेकर के आ गए।
वॉल ऑलरेडी देख रहे हैं, जितनी ज़मीन हमारे पास होती है हम उसको पूरी तरह से बाउंड्री वॉल से कवर्ड कर देते हैं।
चारों तरफ से हो रखी है। ठीक है।
सेकंड रोड की बात अगर मैं करूं तो रोड आप देख रहे हैं आरसीसी रोड रहने पार्क हमने आपको दिया हुआ, पार्क के अंदर हमने पूरी तरह से उस जो आपकी ग्रीनरी वॉल होती है और उसके बाद पार्क के अंदर बैठने के लिए चेयर्स होती हैं बच्चों के लिए।
हम्म हम्म। हम्म।
इन फ्यूचर हम लोग सोच रहे हैं कि बच्चों के लिए अगर वहाँ पे झूले का भी अरेंजमेंट रहती है, जो कि आप तुरंत आइए यहाँ तुरंत घर बना के रह भी सकते हैं।
हम्म। ऑलरेडी हमें लग रहा है इधर भी मकान, इधर भी मकान और इस साइड भी मकान, कई सारे मकान ऑलरेडी बन रहे हैं और बन भी एक अच्छा हेल्दी डिस्काउंट भी देखने को मिल जाता है। केवल आपको आना है, इस प्रोजेक्ट को विजिट करना है, विजिट करने के बाद भैया साहब बात करेंगे तो आपको एक अच्छा खासा डिस्काउंट भी मिल जाएगा।
500 स्क्वायर फीट अगर आप परचेस कर रहे हैं तो आप ग्यारह हज़ार की भी बुकिंग कर सकते हैं।
ठीक है।
आप अगर थाउजेंड परचेस कर रहे हैं तो आप पच्चीस हज़ार की।
मिलने वो दाखिल खारिज मिलने हैं, प्लस आवासीय में आपकी Registry हो रही है, इमीडिएट पोजीशन ले सकते हैं हम लोग।
मुंबई और आपका जो है पूर्वांचली साइड के लोग, बिहार के साइड के लोग, सभी जगह के लोग हमारे यहाँ इंटरेस्ट ले रहे हैं, क्योंकि हम टाउनशिप पे जैसा काम कर रहे हैं दूसरी जगह ऐसा काम नहीं मिल।
हम्म। हम्म। दोस्तों आप सभी की डिमांड पर फिर से एक प्रोजेक्ट लेकर के आ गए जो कि लखनऊ में कानपुर रोड पर रहने वाला और काफ़ी डेवलप प्रोजेक्ट रहने वाला, जहां पर आपने देखा था और काफ़ी सारे यहाँ पर प्लॉट सोल्ड आउट भी हो गए। अभी कुछ नए पैचेस आए हैं जहां पर काफ़ी सारे प्लॉट अभी अवेलेबल रहने वाले हैं, तो आप जल्द से जल्द यहाँ पर आकर के विजिट भी कर सकते हैं। इस प्रॉपर्टी की सबसे खास बात रहने वाली कि आपको यहाँ पर डेवलपमेंट पूरी तरह से देखने को मिल जाता है, जहाँ पर अभी कोई भी काम नहीं रहने वाला। पिछली बार भी आपने देखा था काफ़ी अच्छा डेवलपमेंट था और काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ लमसम काम हो चुके थे। अभी भी देख रहे हैं आप काफ़ी काम कंप्लीट भी हो रहे हैं और लगातार कंटिन्यू यहाँ पर काम होते चले जा रहे हैं। मौके पे आज हम लोग आए फिर से वही साइट आपको विजिट कराने के लिए। आज हमारे साथ में भाई है जो कि आपको इस प्रोजेक्ट के बारे में बताएंगे, प्रोजेक्ट पे क्या डिटेल रहने वाली है और कैसे यहाँ पे अपना प्लॉट आप खरीद सकते हैं। सर आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है।
आपको भी।
सबसे पहले हम चाहेंगे हमारी फैमिली को अगर इसकी लोकेशन की बात कर लेते हैं, क्या लोकेशन आ जाएगी?
बिल्कुल, लोकेशन की अगर आप बात कर रहे हैं तो हमारी लोकेशन यहाँ कानपुर रोड पे रहने वाली है।
हम्म हम्म।
कानपुर रोड पे बंथरा बंथरा बाज़ार के ठीक पीछे ये टाउनशिप रहती है।
हम्म
एरिया का नाम अगर आप बोलें तो ये जहानाबाद एरिया लगता है।
जहानाबाद एरिया। अगर यहाँ हमें आना हो आपके इस प्रोजेक्ट पे तो कैसे आ सकते हैं हम?
जी। सबसे ईजिली है कि आप सबसे पहले अगर एयरपोर्ट को टारगेट में ले रहे हैं तो आप एयरपोर्ट से जब कानपुर रोड की तरफ बढ़ते हैं तो आपको मात्र एयरपोर्ट से साढ़े सात किलोमीटर की रेडियन पे आपको ये बंथरा बाज़ार लगती है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
ठीक है, बंथरा बाज़ार से ठीक पीछे की तरफ हमारी ये टाउनशिप आती है, जो कि मेन हाईवे से सत्रह सौ मीटर रहने वाली है।
हम्म। सत्रह सौ मीटर रहने वाली है।
जी।
और आने के लिए भी आप रोड देखेंगे, रोड काफ़ी अच्छे तरीके से बना हुआ रोड है और पास में वहाँ पर काफ़ी सारी मार्केट भी, उस रोड पर जब आप आते हैं तो काफ़ी सारी ऑलरेडी मार्केट भी रहने वाली है।
बिल्कुल।
अभी हम लोग अगर इसके आसपास में बात कर लेते हैं, नियरेस्ट में बड़ी मार्केट हमें लग रहा है मेन बंथरा मार्केट ही रहने वाली सबसे बड़ी मार्केट।
जी।
बाकी नियरेस्ट में तो आप साइड के ठीक बाहर निकलते हैं, काफ़ी सारी ऑलरेडी मार्केट रहने वाली है।
हम्म हम्म।
अभी हम लोग बात कर लेते हैं कुछ दूरियों की, जैसे मेन मेन लोकेशन की, जैसे सबसे पहले बात कर लेते हैं अमौसी एयरपोर्ट की क्या दूरी आ जाएगी?
बिल्कुल, अमौसी एयरपोर्ट की यहाँ से दूरी जो होगी वो साढ़े सात किलोमीटर की है।
ठीक है।
ठीक है, साढ़े सात किलोमीटर पे आप डायरेक्ट एयरपोर्ट के पास पहुँच सकते हैं।
हम्म।
अगर आप बंथरा इस टाउनशिप से बिल्कुल रोड के ऊपर जो हाईवे है कानपुर वाला, उसकी दूरी अगर आप जानेंगे तो वो दूरी आपकी यहाँ से सिर्फ और सिर्फ 1700 मीटर की रहने वाली।
हम्म हम्म सत्रह सौ मीटर की रहने वाली है।
जी।
कहने मतलब काफ़ी कम डिस्टेंस पे जो भी लोग अभी तक का खासकर कमेंट भी आते थे लगातार और कॉल भी आती थी, भैया लखनऊ में एयरपोर्ट के पास में प्रॉपर्टी दिखाइए, तो आपके लिए हम एयरपोर्ट के पास में ही प्रॉपर्टी लेकर के आगे। जो भी लोग लखनऊ में कानपुर रोड के पास में अमौसी एयरपोर्ट के पास में प्लॉट सर्च कर रहे थे, ये उन्हीं के लिए रहने वाला है। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो में पूरा बने रहें पूरी जानकारी मिल सके और अपने लिए एक बेहतर भविष्य के लिए आप यहाँ पर एक प्लॉट खरीद सकें। अभी हम लोग सर यहाँ पर बात कर लेते हैं, मेन मार्केट से बंथरा मार्केट हो गया, अमौसी एयरपोर्ट की बात कर लें। अभी चारबाग रेलवे स्टेशन की बात कर लेते हैं, क्या दूरी आ जाएगी समथिंग?
चारबाग रेलवे स्टेशन की दूरी यहाँ से 17 किलोमीटर की है नेट।
हम्म अच्छा, और अभी कानपुर रोड पर एलिवेटेड हाईवे का भी वर्क चल रहा है, हमें लग रहा है जल्दी ही वो कंप्लीट भी आपका हो जाएगा, जिससे कनेक्टिविटी काफ़ी आसान हो जाएगी।
बिल्कुल। बिल्कुल।
जैसे लखनऊ टू कानपुर रोड जाना काफ़ी कम समय में आप आ जा सकते हैं और जाम वगैरह से भी लोग काफ़ी बच जाएंगे।
बिल्कुल। ईजी है।
ठीक है, अभी हम लोग आपके इस प्रोजेक्ट में अगर आ जाते हैं, डेवलपमेंट की बात कर लेते हैं, क्या डेवलपमेंट, जैसे काफ़ी सारा ऑलरेडी तो डेवलपमेंट हो चुका है, फिर भी एक बार क्या क्या डेवलपमेंट किस प्रकार से करके देते हैं आप लोग?
बिल्कुल। जी, सबसे पहले हम टाउनशिप को पूरी तरह से गेटेड सोसाइटी बनाते हैं।
हम्म
आप बाउंड्री वॉल ऑलरेडी देख रहे हैं, जितनी ज़मीन हमारे पास होती है हम उसको पूरी तरह से बाउंड्री वॉल से कवर्ड कर देते हैं।
चारों तरफ से हो रखी है। ठीक है।
सेकंड रोड की बात अगर मैं करूं तो रोड आप देख रहे हैं आरसीसी रोड रहने वाली है पूरी।
हम्म
आरसीसी रोड पूरी आपको यहाँ से वहाँ तक के पूरी मिल रही है।
हम्म
ठीक है, ड्रेनेज भी हम लोग पूरी तरह से रेडी कर देते हैं।
हम्म
तीसरी चीज़ आपकी ये है कि हम खूबसूरती पे सबसे ज़्यादा ध्यान देते हैं। आप जैसे देख रहे हैं पेड़ पौधे का हमने सबसे ज़्यादा हमने ध्यान दिया हुआ है ताकि ग्रीनरी यहाँ आपके साथ बनी रहे हमेशा के लिए।
सारी चीज़ लगे हुए ऑलरेडी। हम्म
तीसरी चीज़ हमने अपने पार्क आपके लिए दिया हुआ है।
अच्छा, सोसाइटी में पार्क भी रहने वाला है और पार्क होने सबसे बढ़िया फ़ायदा रहता है कि आप रह रहे हैं आराम से घूमने टहलने के लिए आपको एक स्थान मिल जाता है खाली, वहाँ जाकर के आप घूम टहल सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। तो पार्क हमने आपको दिया हुआ, पार्क के अंदर हमने पूरी तरह से उस जो आपकी ग्रीनरी वॉल होती है और उसके बाद पार्क के अंदर बैठने के लिए चेयर्स होती हैं बच्चों के लिए।
हम्म हम्म
इन फ्यूचर हम लोग सोच रहे हैं कि बच्चों के लिए अगर वहाँ पे झूले का भी अरेंजमेंट हो सकता होगा तो हम पूरी तरह से उसके लिए झूले भी अरेंज करेंगे।
हम्म
तीसरी चीज़ यहाँ पे ये है कि आप जैसे रोड देख रहे हैं या घर देख रहे हैं तो मौके पे यहाँ टाउनशिप पे जैसे भी डेवलपमेंट देखता है आदमी तो रेडी टू मूव वाली साइड हमारी ये रहती है, जो कि आप तुरंत आइए यहाँ तुरंत घर बना के रह भी सकते हैं।
हाँ। हम्म ऑलरेडी हमें लग रहा है इधर भी मकान, इधर भी मकान और इस साइड भी मकान, कई सारे मकान ऑलरेडी बन रहे हैं और बन भी चुके हैं, यहाँ पर तैयार भी हो।
बन भी चुके हैं और तैयार हो भी रहे हैं।
और हमें लग रहा है इस बरसात के बाद में लमसम और भी लोग जो भी होंगे मकान बनाना शुरू कर देंगे।
बिल्कुल बिल्कुल बात सही है।
ठीक है, अभी जैसे कि आपने बताया डेवलपमेंट में अगर हम लोग मेन रोड की बात कर लेते हैं, क्या साइज़ की रोड रखते हैं आप लोग?
बिल्कुल, रोड की बात कर रहे हैं अगर तो हमने 25 फीट का रोड रखा हुआ है।
ठीक है।
ठीक है, टाउनशिप के बाहर की रोड की अगर बात करें तो 35 फीट से 40 फीट का रोड रहने वाला है।
हम्म
ठीक है, बाहर भी हम लोग सुंदरता का उतना ही ध्यान देते हैं जितना आप टाउनशिप के अंदर का देख लें।
अच्छा, अभी अगर कीमत की बात कर लेते हैं, क्या कीमत अभी आपने रखा है इस प्रोजेक्ट का?
यहाँ का रेट ग्यारह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट है।
अच्छा, ग्यारह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट।
जी।
ये प्राइस कुछ कम हो जाएगा, फिक्स रहेगा?
देखिए, आपके माध्यम से या कोई भी इंसान आता है और प्लॉट को पसंद करता है, ऐसा नहीं है कि ग्यारह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट फिक्स प्राइस है।
हम्म
आप आइए, बैठ के बात करते हैं, जो भी निगोशिएट हो सकता होगा हम बिल्कुल करेंगे।
वो सारी चीज़ें हो जाएंगी, मतलब आपको एक अच्छा हेल्दी डिस्काउंट भी देखने को मिल जाता है। केवल आपको आना है, इस प्रोजेक्ट को विजिट करना है, विजिट करने के बाद भैया साहब बात करेंगे तो आपको एक अच्छा खासा डिस्काउंट भी मिल जाएगा।
अभी अगर इस प्रोजेक्ट पे हमें लेना हो प्लॉट, मान चलिए हम आते हैं, देखते हैं, पसंद करते हैं, उसके बाद हम फाइनली चाह रहे हैं बुक करना, क्या टोकन अमाउंट दे करके अपना प्लॉट बुक कर सकते हैं?
जी। जी, प्लॉट के साइज़ पे डिपेंड करता है कि आप कितना प्लॉट का साइज़ ले रहे हैं।
हम्म, हम्म।
मान लीजिए 500 स्क्वायर फीट अगर आप परचेज़ कर रहे हैं तो आप 11,000 की भी बुकिंग कर सकते हैं।
ठीक है,
आप अगर 1000 परचेज़ कर रहे हैं तो आप 25,000 की बुकिंग कर सकते हैं। 1000 से ऊपर जितना भी आप एरिया लेते हैं 50,000 की बुकिंग लगती
पचास हज़ार की। और 500 स्क्वायर फीट की अगर प्लॉट की वैल्यू की बात कर लेते हैं, मतलब साढ़े पाँच लाख रुपए आएगा।
है। जी, साढ़े पाँच लाख रुपए आएगा।
मतलब साढ़े पाँच लाख रुपए भी आपके पास में, तो आपको यहाँ पर प्लॉट मिल जाएगा, जिसमें आपको 500 स्क्वायर फीट का प्लॉट यहाँ पर देखने को मिल जाता है।
बिल्कुल।
इसकी डायमेंशन की बात कर लेते हैं, क्या डायमेंशन आ जाएगा?
जी, अगर 500 स्क्वायर फीट का डायमेंशन आप पूछ रहे हैं तो 10 बाई 50 का प्लॉट होता है।
ठीक है,
हमारे यहाँ 50 की गहराई बिल्कुल फिक्स रहती है, डेपनेस हम जो रखते हैं वो 50 की फिक्स रहती है।
अच्छा, मतलब जो भी प्लॉट अगर कट, कटिंग किए गए यहाँ पर टोटल की अगर देखा जाए, जैसे इस प्लॉट की भी देखेंगे तो 50 की डेप्थ रहने वाली है, उसके ऊपर आप जो भी साइज लेना चाह रहे हो वो साइज अपने हिसाब से ले सकते हैं। अभी हम लोग बात कर लें जैसे इस प्रोजेक्ट में तो डेवलपमेंट लमसम हमें लग रहा है कंप्लीट भी हो चुका है और हमें तकरीबन यहाँ पर दिख रहा है जो कि प्लॉट की बाउंड्री हो चुकी है, मतलब सोल्ड आउट हो चुका है।
जी।
ये भी कितने बीघे में रहने वाला है और इसको कुछ आप बढ़ा भी रहे हैं या इतने पे ही रहेगा?
नहीं, अ, अभी मौके पे ये जो टाउनशिप है हमारी वो 22 बीघा में है, ठीक है।
हम्म, हम्म। ठीक है।
अभी मौके पे हमने पीछे की तरफ का ज़मीन हमने और एरिया परचेज कर लिया है।
अच्छा, इस साइड में आपने एक्वायर किया हुआ है।
ये साइड पे हमारी जितनी भी बाउंड्री वॉल आप देखेंगे वो सब खुल जाएगी और पीछे का एरिया हमने 34 बीघा और परचेस कर लिया, मतलब 34 बीघा हमने और परचेस कर लिया।
अच्छा, ठीक है, और परचेस कर लिया। और दोस्तों जैसे कि हम लोग वीडियो में बात कर रहे थे पार्क की, जस्ट कैमरा में बैक साइड में दिखाएंगे तो ये पूरा पार्क का एरिया नहीं वाला है, जो कि काफ़ी बड़ा एरिया।
जी।
अगर देखा जाए तकरीबन कितने एरिया में ये पार्क होगा?
हाँ, पार्क का अगर आप बोलेंगे तो कम से कम ये एरिया आएगा करीब करीब सत्रह से अट्ठारह हज़ार स्क्वायर फीट एरिया में ये हमने पार्क बनाया हुआ है, जो कि पहला पार्क है हमारा। आगे बात चल रहा है तो हम दूसरा पार्क डालने की भी यहाँ पे आगे सोच रहे हैं।
हम्म, हम्म। अच्छा, जैसे जैसे ज़मीन बढ़ती जा रही है आगे चल के पार्क और बढ़ेगा।
जैसे जैसे ज़मीन बढ़ेगी पार्क की क्वांटिटी और बढ़ जाएगी, मतलब पार्क हमारे 2 से 3 और हो जाएंगे।
ठीक है, अभी हम लोग बात कर लेते हैं आपके यहाँ पे जो भी प्लॉट आपने कटिंग किए हुए हैं ये सभी दाखिल खारिज रहने वाले या आवासीय रहने वाले हैं?
ये जितनी भी रजिस्ट्री आप करेंगे वो आवासीय रजिस्ट्री होगी हमारी, और हमारे प्लाट जितने भी हैं सब दाखिल खारिज रहने
दाखिल खारिज रहने वाला है। दोस्तों अभी हम लोग पार्क में है, पार्क का भी देख रहे हैं काफ़ी स्पेस एक बड़ा रहने वाला है, जहाँ पर आगे चल के झूले वगैरह की व्यवस्था कराई जाएगी और ग्रीन एरिया का भी काफ़ी यहाँ पर ध्यान रखा गया है।
जी।
अभी यहाँ पर जो भी प्लॉट मिल रहे हैं वो दाखिल खारिज मिल रहे हैं, प्लस आवासीय में आपकी रजिस्ट्री हो रही है, इमीडिएट पोजीशन ले सकते हैं हम लोग, बाउंड्री
जी जी, इमीडिएटली फ़ौरन रजिस्ट्री करा सकते हैं आप, तुरंत आप हमसे पोजीशन ले सकते हैं, बाउंड्री भी आप तुरंत करा सकते हैं, रजिस्ट्री से पहले भी आप बाउंड्री करा सकते हैं।
तुरंत करा सकते हैं। मतलब कहने का मतलब आप बाउंड्री चाहे पहले करें चाहे बाद में, हमारी तरफ से फ्री है कि आप तुरंत बाउंड्री करा सकते हैं, उसमें कोई वो नहीं है, आप इमीडिएट रजिस्ट्री इमीडिएट पोजीशन ले सकते हैं।
जी। करा सकते हैं, बिल्कुल।
हालांकि जैसे बहुत सारे कस्टमर्स होते हैं कि जिनके पास पैसे की कुछ कमी होती है, मतलब पूरा पैसा नहीं होता, तो उनके लिए कुछ समाधान या कोई रास्ता?
जी, देखिए इसके अंदर समाधान ये है कि आप हमारे यहाँ जो डील होती है वो फुल पेमेंट पे होती है, ठीक है।
ठीक है,
लेकिन आप मौके पे आके बैठ के बात करते हैं, अगर आपके पास कुछ अमाउंट का अगर कमी पड़ रही है तो उसके लिए समय दिया जाता है।
हम्म, थोड़ा बहुत मतलब समय दिया जाएगा, मतलब रजिस्ट्री हमारी कर देंगे आप, मतलब कहने का मतलब
जी जी, रजिस्ट्री आपकी तुरंत हो जाएगी, पोजीशन आपको तुरंत मिल जाएगा, कब्जा आपको तुरंत मिल गया, कुछ अमाउंट की जो कमी होती है उसके बिहाफ पे आपको थोड़ा सा समय मिलता नहीं, कोई ब्याज नहीं है, जितना पेमेंट है आपको उतना ही पे करना
तुरंत हो जाएगा। तो समय मिल जाएगा। ठीक है, उसमें कोई ब्याज वगैरह तो नहीं जोड़ेंगे ना? अच्छा, कहने का मतलब जो भी आपके पास में है आप उसको दे करके रजिस्ट्री करा सकते हो, थोड़ा बहुत कम पड़ता है तो उसके लिए आपको समय दिया जाएगा, जिसमें आपसे कोई भी एक्स्ट्रा पैसा हम लोग नहीं चार्ज करते हैं।
जी। जी।
अभी इसकी रजिस्ट्री की बात कर लेते हैं, रजिस्ट्री किस तहसील के अंतर्गत आएगी?
सरोजनी नगर तहसील है हमारी, बिजनौर तहसील का आप कह, कहलाती है, ठीक है, जो कि यहाँ से मात्र शायद साढ़े चार से पाँच किलोमीटर की रेडियस में आ जाती है।
अच्छा, साढ़े चार से पाँच किलोमीटर
हमारी सारी रजिस्ट्रियाँ वहीं हुई।
वहीं होती है। अच्छा, हम लोग बात कर लेते हैं, अभी तो लखनऊ में जैसे आउटर रिंग रोड हो गया, आउटर रिंग रोड से है क्या कि आप सुल्तानपुर रोड या रायबरेली रोड या कानपुर रोड, मतलब जितने हाईवे हैं तकरीबन देखा जाए सभी कनेक्ट रहने वाले हैं और बहुत आसानी से, मतलब आप लखनऊ के अंदर सिटी के अंदर जाना नहीं और जाम भी में भी आपको फंसना नहीं, और बहुत आसानी से आप कहीं भी किसी भी हाईवे पर जा सकते हैं बाहर बाहर।
जी। जी।
अगर दूरी की बात कर लेते हैं, क्या दूरी आ जाएगी?
आउटर रिंग रोड की अगर आप दूरी पूछ रहे हैं तो आउटर रिंग रोड की दूरी यहाँ से मात्र तीन किलोमीटर की रेंज में आ जाती है, ठीक,
हम्म। अच्छा, केवल तीन किलोमीटर की रेंज में आउटर रिंग रोड भी यहाँ पर रहने वाला है, जिससे आप कहीं भी आना जाना कर सकते हैं।
रहने वाला। जी।
और यहाँ पर अगर मोस्टली देखा जाए आबादी तकरीबन कहाँ कहाँ के लोग तकरीबन आ रहे हैं जो यहाँ परचेजिंग कर रहे हैं या खरीद रहे हैं बनवाने के लिए या इन्वेस्टमेंट करने के लिए?
जी, यहाँ की जो आप परचेज़र है हमारा, वो हम लोग को बहुत सारे लोग प्यार दे रहे हैं, लोग यहाँ आना चाहते हैं, लखनऊ का डेवलपमेंट देख रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो दिल्ली, मुंबई और आपका जो है पूर्वांचली साइड के लोग, बिहार के साइड के लोग, सभी जगह के लोग हमारे यहाँ इंटरेस्ट ले रहे हैं, क्योंकि हम टाउनशिप पे जैसा काम कर रहे हैं दूसरी जगह ऐसा काम नहीं मिल पा रहा है लोगों को।
हम्म हम्म। हालांकि आप देखेंगे लखनऊ में किसी प्रोजेक्ट पर तो इतनी जल्दी आपको डेवलपमेंट देखने को नहीं मिलता है, जहां पर आपकी रोड प्रॉपर बनी हो, नाली हो, पार्क हो, सारी चीज़ कंप्लीट रहने वाली। बहुत ही कम प्रोजेक्ट, मतलब गिने चुने कुछ ही प्रोजेक्ट हैं जहां पर ये सारी सुविधाएं आपको इमीडिएट मिल जाती है। अभी हम लोगों ने बात की जैसे कि यहाँ के डेवलपमेंट के बारे में, नियरेस्ट में काफ़ी चीज़ें भी रहने वाली।
जी।
अभी अगर हम लोग बात कर लेते हैं मेनली, जैसे काफ़ी सारे घर बनते हैं, जो लोग लेते हैं प्लॉट वो चाहते हैं हमारे प्रॉपर्टी के आसपास में नियरेस्ट में स्कूल हो, कॉलेज हो, हॉस्पिटल हो और मार्केट हो।
जी।
मार्केट तो हालांकि बात हो ही चुकी है। अभी हम हम लोग अगर बात कर लेते हैं स्कूल कॉलेज हॉस्पिटल की, क्या होंगे और क्या नाम होंगे, क्या दूरियाँ होंगी?
बिल्कुल, कॉलेजेस की यहाँ पे कोई कमी नहीं, स्कूल की यहाँ पे कोई कमी नहीं। हमारी टाउनशिप से बिल्कुल लगा हुआ हम आपको स्कूल मिल जा रहा है जो कि सरकारी है, पर लीज पे ये किसी इंग्लिश मीडियम स्कूल को दे दिया गया है, शेफर्ड नाम का स्कूल है।
हम्म। ठीक है।
तीसरी चीज़ हमारी अवध कॉलेज है, प्रसाद कॉलेज है, हीरालाल डिग्री लॉ कॉलेज है, ठीक है, हैमी कैंपस है।
हम्म।
कॉलेजेस बिल्कुल यहाँ से नियरेस्ट मान के चलिए दो से तीन किलोमीटर में सभी कॉलेजेस आ जाते हैं।
सभी कॉलेज रहने वाले हैं।
हाँ, अवध कॉलेजेस के बाद आपका जो है आज़ाद इंस्टीट्यूट है जो कि बिल्कुल बैक साइड पे लगता है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
और दूसरी चीज़ हॉस्पिटल की बात करें तो हमारे पास प्रसाद हॉस्पिटल्स हैं, आरबीएस हॉस्पिटल्स हैं, हड्डी रोग वाले बहुत सारे हॉस्पिटल्स हैं।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ पे हॉस्पिटल की भी आपको कमी नहीं है, हर तरीके की आपको सुविधा यहाँ पे मिल
मतलब हर एक चीज़ की सुविधा अगर देखी जाए, जो भी लोग चाहते हैं कि प्लॉट के आसपास में हो तो वो सब कुछ यहाँ पर रहने वाला है इस प्रोजेक्ट में, कहीं भी आपको दूर जाने की जरूरत नहीं, सब कुछ हालांकि दो से तीन किलोमीटर की रेंज में सारी सुविधाएं आपको मिल जाती है। तो इस प्रोजेक्ट को आप बजट कर सकते हैं, बजट करेंगे तो प्रोजेक्ट आपको काफ़ी पसंद आएगा। हालांकि कुछ कस्टमर होते हैं जिनके पास कुछ कम बजट होता है, क्या कुछ अपने पास कुछ कम बजट वाले प्लॉट भी होंगे?
कम बजट में जैसे
जैसे ग्यारह सौ रुपये रेट है यहाँ का, अगर इससे कम का देखा जाए कोई और साइट
हाँ दूसरी साइड हमारे पास और भी हैं जो कि अगर वो विज़िट करना चाहते हैं तो वो आप आएँ, हमारे पास और भी साइड हैं जो कम बजट का होगा तो हम उनको कम बजट वाली भी साइडें शो करा
हम्म। वो भी मिल जाएगा। कहने मतलब आप कॉल करते हैं तो आपको और भी ऑप्शंस यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। सिंगल प्रोजेक्ट आपको नहीं रहने वाला, और भी प्रोजेक्ट है तो उसके लिए भी आप कॉल कर सकते हैं।
जी।
बाकी आपने काफ़ी अच्छी जानकारी दी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने समय दिया, काफ़ी अच्छा लगा।
Thank you so much.
काफ़ी दोस्तों अगर इस प्रोजेक्ट को आप विजिट करना चाह रहे हैं, विजिट करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और वीडियो अगर अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।